हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। एक्सरसाइज 6.6 का क्वेश्चन नंबर 9 देख लेते हैं एक बार। स्टेटमेंट रीड करेंगे एक बार ncert Math से। In the given figure D is a point on side BC of triangle ABC। हमें एक ट्रायंगल ABC गिवन है, उसकी BC साइड पे कोई पॉइंट है D, such that BD by DC is equal to किसके है, AB by AC। ये चीज़ हमें क्या है, गिवन है। तो इस गिवन स्टेटमेंट से हमने क्या प्रूव करना है, prove that AD is bisector of angle BAC, कि जो ये AD है वो BAC का क्या है, बाइसेक्टर है। अब बाइसेक्टर क्या होता है कि वो टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। तो इस एंगल की बात करें तो ये एंगल मान लेते हैं एंगल 1 और ये एंगल मान लेते हैं एंगल 2, कि angle 1 equal to angle 2 होगा। ये चीज़ हमने क्या करनी है, प्रूव करनी है। तो सबसे पहले क्या है, गिवन जो है वो राइट डाउन कर लेंगे एक बार। गिवन है बेटा in triangle ABC, in triangle ABC D is a point, कौन सी साइड पे है, on BC, such that क्या है, BD by DC is equal to किसके है बेटा, AB by AC के। ये चीज़ हमें गिवन है। टू प्रूव लिख लेते हैं, क्या चीज़ हमने प्रूव करनी है। AD है जो बाइसेक्टर है, AD is bisector of angle BAC, means angle 1 equal to किसके प्रूव करना है, एंगल 2 के। इस तरीके के क्वेश्चन, इस तरीके का क्वेश्चन हम पीछे भी कर चुके हैं। वहाँ पे हमें बाइसेक्टर गिवन था, ये चीज़ हमने प्रूव करनी थी। अब यहाँ पे ये गिवन है, इससे हमने angle 1 equal to angle 2 prove करना है, मतलब बाइसेक्टर प्रूव करना है। इसके लिए किया क्या है, छोटी सी कंस्ट्रक्शन की है, सेम पीछे की थी। तो कंस्ट्रक्शन देख लेते क्या करेंगे हम यहाँ पे, थ्रू सी लिख लेते हैं, फिर बनाते हैं वहाँ पे। थ्रू सी, सी पॉइंट से एक पैरेलल लाइन लेके जाएंगे हम AD के। थ्रू सी ड्रॉ, कोई पॉइंट ले लेंगे P, C P parallel to AD, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया मैंने, एक पॉइंट ले लिया, ये पी पॉइंट, और इसको और सी को क्या कर दिया मैंने, ज्वाइन कर दिया यहाँ पे, और इसको आगे एक्सटेंड करके ए से ज्वाइन कर दिया। तो यहाँ पे क्या और क्या लिख देंगे, ज्वाइन ए पी, ठीक है। अब चलते हैं बेटा अपने प्रूफ की तरफ।
प्रूफ में क्या है, सबसे पहले जो चीज़ गिवन है वो लिख लेते हैं। B D by D C is equal to किसके गिवन है, ए बी बाय ए सी के। इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लेते हैं, और क्या है ये गिवन है हमारे पास, ठीक है। अब बेटा सी पी पैरेलल टू किसके है, ए डी के, तो यहाँ पे बाय बीपीटी थ्योरम क्या लिखेंगे, by BPT in triangle B C P, B C P इसके अंदर A D parallel to P C है, क्या है A D parallel to P C, तो बेटा रेशो क्या हो जाएगी, B D by D C, B D by D C is equal to B A by A P, B A by A P. अब रेशो लिखते हैं तो सेम पॉइंट से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से हम राइट की तरफ गए तो यहाँ से ही ऊपर की तरफ जाएंगे। ये होगी हमारे पास इक्वेशन नंबर सेकंड। अब बेटा देखेंगे इन दोनों इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है तो राइट हैंड साइड भी क्या होंगी हमारी इक्वल, तो क्या लिख देंगे, from, from equation first and second. Equation first और सेकंड से क्या आ जाएगा बेटा, B D by D C is equal to किसके, ओ B D by D C, तो B D by D C थी लेफ्ट हैंड साइड, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा A B by A C is equal to B A by A P. ऊपर भी ए बी है, ऊपर इधर भी ए बी है, दोनों कैंसिल आउट होगी, तो यहाँ पे क्या आ गया बेटा, ए सी इज इक्वल टू किसके आ गया, ए पी के आ गया यहाँ पे, A C equal to A P. अब ए सी जो है वो किसके इक्वल है, ए पी के। ए सी के सामने एंगल मान लेते हैं, यहाँ पे कोई भी एंगल मान लिया थ्री है, और ए पी के सामने मान लेते हैं एंगल क्या है फोर। अब टू साइड्स इक्वल है तो उनके अपोजिट एंगल भी क्या होते हैं बेटा, इक्वल। तो ए सी के सामने कौन सा एंगल है हमारा, एंगल थ्री इज इक्वल टू किसके हो जाएगा, एंगल फोर। तो यहाँ पे लिख भी देंगे angles opposite to, opposite to equal sides. तो एंगल थ्री इक्वल टू क्या आ गया, एंगल फोर के। अब बात करते हैं बेटा, छोटी सी है बस, एज ए डी जो है वो पैरेलल टू किसके है बेटा, पीसी के, A D parallel to PC है, तो यहाँ पे बेटा एंगल टू जो होगा वो किसके इक्वल होगा, एंगल फोर के। अल्टरनेट एंगल है हमारे, अल्टरनेट एंगल्स। और जो एंगल थ्री होगा वो किसके इक्वल होगा, एंगल वन के। एंगल वन इक्वल टू किसके होगा, एंगल थ्री के। ये क्या हो जाएंगे हमारे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। अब एंगल थ्री इक्वल टू फोर था हमारा, हमने यहाँ पे प्रूव कर लिया, तो एंगल थ्री इक्वल टू फोर है तो एंगल वन इक्वल टू भी क्या हो जाएगा बेटा, एंगल टू के। तो यहाँ पे क्या करेंगे, as angle three equal to क्या है, एंगल फोर, तो मतलब राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होगी। सो एंगल वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, एंगल टू। तो क्या लिख देंगे, A D is bisector of angle B A C, hence prove. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई डाउट हो तो बेटा मुझे कमेंट कीजिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.